कल है बैंकेक्स की एक्सपायरी, मार्केट ने तो आज ही तबाही स्टार्ट कर दी। इंपॉर्टेंट जो न्यूज आई है, मार्केट क्यों ऊपर गया है, अभी अभी CPI data भी आता है, मार्केट कल क्या करने वाला है। कल है फ्राइडे, गेम चेंजिंग डे है और nifty ने भी आज तूफान मचा दिया। nifty के साथ सारा स्टॉक्स देख रहे हो गाइस, सारा स्टॉक देख रहे हो, सारा स्टॉक ऊपर भागा। मार्केट के अंदर अचानक पैसा आया, छोटा मोटा पैसा नहीं आया, बहुत बड़ा अमाउंट आया। जो इंपॉर्टेंट न्यूज आई है वो भी बताऊंगा। वीडियो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग और बड़ा होने वाला है क्योंकि कल का लेवल्स वगैरह सारी साइकोलॉजिकल लेवल्स वगैरह सारी चीजें समझने वाले हो। ओके गाइस, तो इंडिया का जो इंडिया का जो डेटा आया, सीपीआई जो डेटा आया था, आपको पहले ही मैंने टेलीग्राम पे मैसेज करके भेज दिया था कि भैया डेटा आने वाला है, अगर किसी को बीटीएसटी प्लान करना है तो भैया हेजिंग के साथ बीटीएसटी प्लान कीजिएगा, अदरवाइज बीटीएसटी को इग्नोर कर दीजिएगा। डाटा बुलिश है, डाटा बुलिश है, मार्केट ऐसे पहले फिर nifty में भी प्लानिंग कर चुका है, गेम प्लान कर चुका है। मार्केट यहाँ पे गैप अप करवा के मार्केट डाउन आ गया था, उस दिन GAPDOWN करवा दिया था, उस समय भी यही सिनेरियो था। तो अब बात करेंगे कल मार्केट में क्या होने वाला है। आज मार्केट एक ऑल टाइम हाई को नया रिकॉर्ड बनाया है। सबसे इंपॉर्टेंट जो अपना CPI data आता है, यहाँ पे अभी अपडेट नहीं हुआ है, मैं बता देता हूं आपको, टेलीग्राम पे ऑलरेडी मैसेज भेज दिया था कि भैया CPI data जो आया है वो यहाँ पे इंडिया का CPI data देखेंगे तो गाइस अपन देखो एक्चुअल वर्सेस प्रीवियस यहाँ पे जो दिखा रहा है ना, ज्यादा कुछ वो नहीं है, ना तो खराब आया और ना ही अच्छा आया, मतलब आप कह सकते हो कि साइडवेज डाटा आया, साइडवेज डाटा आया, ये आप कह सकते हो यहाँ पे इंडिया के डेटा का। ओके, जो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज थी कि भैया nifty क्यों भागा गाइस, अचानक बजाज हाउसिंग फाइनेंस का जो यहाँ पे जो 4000 करोड़ का जो अमाउंट था अचानक मार्केट के अंदर आता है। जब इतना सारा अमाउंट मार्केट में 2 बजे के आसपास आता है और मार्केट फायर करता है, जब अचानक बायर्स आ गए मार्केट के अंदर, अचानक जो पैसा आ गया, जो ब्लॉक पैसा था अचानक अनलॉक हो गया, समझ रहे हो, तो मार्केट ने फायर कर दिया, मार्केट में एक रॉकेट बना दिया। ओके गाइस, और मार्केट को ऑल टाइम हाई पे लेके आया, मार्केट को नया रिकॉर्ड बना दिया। ऊपर से रेट कट का तो मैंने आपको सुबह ही मैसेज कर दिया, यहाँ पे जीरो टू हीरो प्लान किया था। एडवांस वीडियो मैंने आज इसलिए बना दिया ताकि आप लोग ट्रैप ना हो बीटीएसटी के में, इसीलिए मैंने आपके लिए एडवांस वीडियो ऑलरेडी बना दिया था। और ये भी बोला कि अगेन बता रहा हूं, कोई भी ट्रैप मत होना बीटीएसटी में, काफी डाटा आने वाला है शाम को, और किसी को कुछ करना भी है तो भैया हेजिंग प्लान करना, ताकि आपका मार्केट अगर GAPDOWN भी हो जाए तो भी आपको हेजिंग बचा लेगा, कॉल लिया तो पुट बचा लेगा, पुट आया तो कॉल बचा लेगा। अब मार्केट में होगा क्या कल, वो चीजें देखनी है। आज हमने जीरो टू हीरो प्लान किया, अच्छा मूवमेंट किया, बड़ा फायर हुआ। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो हमने जीरो टू हीरो प्लान भी किया था, देखो इक्कीस एक सौ का हमने सीई का प्लान किया था सिक्सटी पे, मार्केट में बता दिया भैया गामा ब्लास्ट, दो बजे ही आपको मैसेज कर दिया गामा ब्लास्ट, और ये ब्लास्ट पच्चीस एक सौ का लेवल था, यहाँ पे मैंने बताया पच्चीस एक सौ का, पच्चीस एक सौ का जब मार्केट चल रहा था, ऐसा तो है नहीं मैंने बाद में अपडेट दिया गाइस, पच्चीस एक सौ पे जब ये अपना nifty था आपको मैसेज करता हूं, क्योंकि हमारा अपसाइड का लेवल था वो 25,125 का था। आपको बताऊंगा मैं 25,125 का था, इतना सपोर्ट कौन करेगा। देखो हमने क्रूड ऑयल में भी ट्रेड किया, पहले nifty बताता हूं, क्रूड ऑयल कंटिन्यू एक तरफा भागा था। यहाँ पे देखो मॉर्निंग में क्रूड ऑयल का अपडेट दे दिया था 11 बजे, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे गाइस तो यहाँ पे हमने डाउन साइड भी ट्रेड का प्लान किया था, अप साइड का देखो nifty का अपसाइड का बोला कि भैया 25,125 जब तक लेवल एक्टिव नहीं होगा हम प्लान नहीं करेंगे। और जब ये एक्टिव होता है आपको मैसेज आता है गामा ब्लास्ट, ऊपर से आपको जीरो टू हीरो सी भी दे दिया, जो कि मार्केट में आप देख सकते हो 60 का वो 350 प्लस चला गया, आई थिंक 400 भी चला गया होगा, मैंने बाद में देखा नहीं, ठीक है ना। nifty डाउन साइड एक्टिव नहीं होता है, लेकिन bank nifty अपसाइड इकतीस इक्यावन तीन सौ पचास बीच में दो सौ पे एक सौ पचास पे घूम रहा था। मैंने बोला था भाई लाइव के अंदर मैं आपके साथ लाइव था कि भैया इस साइडवेज रेंज में ट्रेड नहीं करेंगे, रेंज से बाहर निकलेगा तो ही हम प्लान करेंगे। मार्केट जैसे ही गाइस इक्यावन तीन सौ पचास का रॉकेट बना और गामा ब्लास्ट हुआ। और मॉर्निंग में भी आपको एवरी डे आठ बजे से पहले आपके पास वीडियो आती है कि मार्केट कहाँ ओपन हो रहा है, किस तरह से प्लानिंग करनी है। इतना सपोर्ट देखो गाइस मॉर्निंग में आपके साथ देखो साढ़े सात बजे वीडियो आता है कि मार्केट GAPup ओपन हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्या हो रहा है, सारी डिटेल्स बताई। उसी के साथ साथ आपको अभी मार्केट क्लोज होने से पहले आपको अपडेट दे दिया, पूरे दिन आपके साथ लाइव रहता हूं, टेलीग्राम पे अपडेट करता हूं, अभी डाटा आया आपको अपडेट कर दिया, हर एक चीज आपको अपडेट यहाँ पे टेलीग्राम पे मिल जाती है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम का, ज्वाइन कर लेना। हमारा कोई भी पेड ग्रुप नहीं है, अगर कोई भी मेरे नाम से पैसे वगैरह मांगता है तो भैया याद रखिएगा ये हमारा ओरिजिनल नंबर है, इस पर आप हमें अपडेट करें, किसी को पैसा ना दे। इस यहाँ पे अपनी क्वारीज को यहाँ पे पूछें कि भैया ऐसा कुछ है कि नहीं है, तुरंत यहाँ पे मना हो जाएगा। यहाँ पे कॉल पे बात भी कर सकते हो, ठीक है ना, इस चीज को ध्यान रखिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम का, वहीं से आप ज्वाइन कर सकते हो। अदरवाइज क्या है ना, फेक टेलीग्राम पे ज्वाइन हो तो प्लीज टेलीग्राम पे जाके सर्च मत करना, सर्च करोगे तो फेक टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाओगे। यहाँ पे ओरिजिनल रियल टेलीग्राम में आप ज्वाइन होंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक पे वीडियो को लाइक कर देना। और जैसे ही पचास हजार सब्सक्राइबर पूरे हो जाएंगे, जिनके अच्छे लर्निंग comment है उनको हम गिव अवे भी देंगे गाइज। ओके गाइज, तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। comment में अपनी राय जरूर देना कि आज आपने क्या इस ब्लास्ट के अंदर आपने कुछ पैसा कमाया भी है या फिर आप पुट में फंसे हुए थे, ये जरूर बताना, ये आप जरूर बताना। अब इंपॉर्टेंट बात करता हूं गाइस, मार्केट एक अच्छा मूवमेंट करता है, फायर करता है बहुत, ठीक है ना, बड़ा मजा आता है। अब वन आवर टाइम फ्रेम पे मैं आपको चीज दिखाता हूं। कल भी मैंने आपको बताया कि भाई मार्केट के अंदर प्रीवियस मार्केट ने यहाँ क्लोजिंग की तो मार्केट GAPup ओपन हो रहा है। कल भी आपको बताया, डाटा तो बेरिश था, बोला था मार्केट जिस हिसाब से क्लोजिंग किया मार्केट आज भी देखो GAPup ओपन हुआ। हमने कहा कि भाई ये प्राइस एक्शन को मार्केट फॉलो कर रहा है, एक ट्रेंड लाइन को, या तो ट्रेंड लाइन को प्रॉपर तोड़ेगा या फिर जब तक ट्रेंड के अंदर हम बेरिश हैं, ट्रेंड को तोड़ता है, हमारा लेवल एक्टिव होता है। लाइव में थे, यही बोला भाई, comment करके जरूर बताना। और यहाँ पे जैसे ही पच्चीस एक सौ पच्चीस का लेवल होता है, पच्चीस एक सौ पच्चीस का लेवल टूटता है और गामा ब्लास्ट होता है guys, all targeted done, one two.
और थ्री जो ऑल टाइम हाई मार्केट ने टच किया है। अब कल है सेंसेक्स की एक्सपायरी, क्या प्लान करना है? तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है गाइस, अपना डाटा ऑल टाइम हाई पे है, मार्केट ऑल टाइम हाई पे है और मार्केट जहां ऑल टाइम पहले हाई पे था ना, और वहीं पे आके क्लोजिंग दिया। आप ये कह सकते हो कि मार्केट 25,314 के ऊपर यहाँ पे आपको रिवर्सल आया है। हो सकता है हल्का सा रिवर्सल आपको ओपनिंग होते हुए दिख जाए, ओपन होते दिख जाए, लेकिन अगर जैसे ही मार्केट रिवर्सल आएगा, किस्मत वाले वो होंगे अगर मार्केट गैप अप हो गया। देखो जो गैप अप का सिनेरियो है वो यही है, बजाज वाला जो आपको मैंने न्यूज़ बताया है कि भैया चार लाख करोड़ एक साथ मार्केट में आएंगे तो पंप तो होगा ना, पंप तो होगा, तो मार्केट ने ब्लास्ट किया, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमें मार्केट में शॉर्ट कवरिंग देखने को मिली है और अब मार्केट में जो लास्ट कैंडल थी वो यहाँ पे क्लोजिंग हुआ है। अब कंटिन्यू मार्केट यहाँ से पच्चीस हज़ार से सीधा ये साढ़े चार सौ पॉइंट अगर भाग जाता है तो क्या हमें एक रिजेक्शन चाहिए या नहीं चाहिए? I need rejection, yes guys. तो यहाँ पे कल अगर यहाँ पे जो भी ट्रैप हुए ना, मार्केट रिजेक्शन भी हो सकता है। अगर यहाँ पे ये ट्रैप है तो रिजेक्शन है, अदरवाइज मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेके वापस बूम कर जाएगा, ठीक है ना। ये अपने को लाइव मार्केट में देखने को मिलेगा। अभी हम ये कह सकते हैं डाटा मार्केट बुलिश है, मार्केट बुलिश है, ऑल टाइम हाई पे है, ठीक है ना। गैप अप के साथ हेजिंग होना जरूरी था। Number two, number two guys कि यहाँ पे ग्लोबल मार्केट को अगर मैं देखता हूँ, ग्लोबल मार्केट को अगर मैं देखता हूँ तो ग्लोबल मार्केट में मुझे सिनेरियो क्या दिखा रहा है। डाउ जोन्स, डाउ फ्यूचर्स की बात करता हूँ तो देखो अभी साइडवेज है, अभी ओपन होगा सात बजे तो पता चलेगा कि क्या कर रहा है। लेकिन European market is a bullish, heavy bullish है यहाँ पे। और जैसे ही डाटा आया गिफ्ट nifty आपको देखो यहाँ पे अभी के हिसाब से नेगेटिव हो चुका है, पूरा पच्चीस हज़ार तीन सौ तीस चालीस के आसपास आ चुका है। ये साइडवेज हो गया, जैसे ही साइडवेज डाटा आया तो ये भी साइडवेज हो गया, ठीक है ना गाइस। बाकी सारा एशियन मार्केट बुलिश है, तो हम ये कह सकते हैं मार्केट साइडवेज या फिर अच्छा गैप अप अपने को देखने को मिल सकता है। अगर ये ट्रैप नहीं है तो ध्यान रखिएगा, एक वर्ड और बोल रहा हूं, अगर ये इस दिन जैसा ट्रैप नहीं है तो यहां पे देखेंगे ना आप, अगर ऐसा ट्रैप नहीं है तो ऐसा देखने को मिला था उस दिन भी पूरा साइडवेज था, उस दिन भी पूरा साइडवेज था, फिर nifty bank nifty इस तरह से था, लास्ट कैंडल लाल बनाई और मार्केट यहीं पे बीचों बीच में आके लटक गया, ठीक है ना। आज सिनेरियो सेम देखने को मिला आपको, ये देखो आज भी यही सेम सिनेरियो देखने को मिला। यहाँ पे देखेंगे तो भागा मार्केट और वापस लास्ट कैंडल यहीं पे आके आपको ट्रैप कर गई। अगर ये ट्रैप नहीं है, अगर ये ट्रैप नहीं है तो मार्केट एक साइडवेज ओपन होके बुलिश जाएगा। और दूसरी बात क्या कर सकता है, या फिर मार्केट एक आपको गैप अप देखने को मिल सकता है अगर ये ट्रैप नहीं है तो। अदरवाइज क्या होगा, मार्केट वापस साइडवेज हो जाएगा। सेंसेक्स कल भैया सेंसेक्स की एक्सपायरी है तो मार्केट आपको ट्रैप करके डरा देगा। ओके गाइस, समझ में आया nifty के और अपसाइड के लेवल्स मैंने ऑलरेडी nifty में बना चुका हूं कि अगर ऑल टाइम हाई तोड़ेगा तो हम अपसाइड जाएंगे और मार्केट में फुल साइडवेज होने के बाद गाइस एक अच्छा आपको मूवमेंट देखने को मिला, जीरो टू हीरो, मजा आ गया। ओके, इंतजार का फल मीठा हुआ। यही nifty के लेवल से अगर रिवर्सल आएगा तो मजा आ जाएगा। रिवर्सल आएगा ना तो गाइस रिवर्सल में भी सेंसेक्स में जो बनेगा ना बड़ा फायर बनेगा, क्योंकि मार्केट टॉप पे है, बियरिश एंगल्फिंग बनाया है। बस दुआ करो कि साइडवेज ओपन हो जाए। GAP DOWN भी करवाना है तो साइडवेज करवाना, क्योंकि भैया हमें ये भी लपेट के जाना है, हमें ये भी चाहिए, अपने को ये बड़ा टारगेट चाहिए। जिस हिसाब से गया है उसी हिसाब से आएगा। अगर यहाँ डाउन करवा दिया तो ना तो हम अपसाइड का कैप्चर कर पाएंगे ना ये रिवर्सल का, फिर वो मार्केट वहीं साइडवेज होके लटक जाएगा। कल है फ्राइडे कि हमें मंडे को क्या करना है वो भी हमें कल तीन बज के तीस मिनट पे, तीस मिनट पे क्या, तीन बज के बीस मिनट के आसपास हमें पता चल जाएगा कि मार्केट में क्या होने वाला है, इस चीज़ को भी हमें पता चलेगा। ओके, बात करेंगे bank nifty की। bank nifty के साथ साथ गाइस हमें एक बार के लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है, इंपॉर्टेंट जो चीज़ है गाइस वो है अपना यहाँ पे ओआई। nifty का ओआई देखेंगे तो 25,400 पे अटका हुआ है फुल्ली, ठीक है ना, फुल्ली। इसको गैप अप होना पड़ेगा, अगर कल ऊपर जाना होगा तो गैप अप होकर तुरंत ये रिजेक्शन लेने की कोशिश करेगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। bank nifty की बात करता हूँ तो पावरफुल रेजिस्टेंस है बावन हज़ार, इसको गैप अप होना पड़ेगा, इसको तोड़ना है तो अदरवाइज ये रिजेक्शन ले लेगा। पीसीआर पुलिस दिखा रहा है, ठीक है ना। फिर nifty की बात करता हूँ तो पावरफुल रेजिस्टेंस चौबीस हज़ार का है, अगर इसको तोड़ना पड़ेगा तो डायरेक्ट गैप अप होना पड़ेगा, चल के ये तोड़ नहीं पाएगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। बात करता हूँ सेंसेक्स की। सेंसेक्स एक पावरफुल रेजिस्टेंस पे 83,000 पे क्लोजिंग दिया है और यहाँ पे बात करेंगे इस 83,200 और 83,400 के 500 के पावरफुल रेजिस्टेंस है दो, और सपोर्ट की बात करता हूँ तो बयासी पाँच सौ है। तो अब चलते हैं गाइस bank nifty के फटाफट से लेवल सेम ही रहेंगे, कोई लेवल्स में चेंज नहीं रहेगा। इसको मैं थोड़ा आगे ले आता हूँ, इसको मैं आगे ले आता हूँ। ओके गाइस, तो ये लेवल्स रहेंगे आ, bank nifty के। अब ये क्लोजिंग पिछली बार भी यहीं पे क्लोजिंग की थी, देखो गाइस कितना मैच कर रहा है, पिछली बार भी यहीं पे क्लोजिंग की थी, मार्केट कितना GAP DOWN हुआ यहाँ पे, आज भी यहीं पे क्लोजिंग की तो मार्केट यहाँ पे वापस अपना इक्यावन हज़ार तीन सौ के आसपास धोखा दे सकता है। तो ये बड़ा बहुत बड़ा ट्रैप आपके साथ हो सकता है मार्केट में। तो इसीलिए मैंने हेजिंग का बोला कि भैया इसके बिना हम प्लान नहीं करेंगे। नहीं आता है आपको हेजिंग वगैरह तो भाई ट्रेड को इग्नोर कर दो, ट्रेड मत करो, इस चीज़ को ध्यान में रखना पड़ेगा। सिंपल देखो यार, यहाँ पे क्लोजिंग की मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ। आज nifty को देखो, आज nifty को देखो, nifty कल यहाँ पे क्लोजिंग करता है, प्रीवियस जो मंडे को यहाँ पे क्लोजिंग करता है गैप अप होता है, आज, आज कल यहाँ पे क्लोजिंग की, आज गैप अप ओपन हुआ, सेम सिनेरियो फॉलो कर रहा है मार्केट, और क्या कर रहा है, इस चीज को हमें ध्यान रखना पड़ेगा। तो दिस इज बिग ट्रैप हो सकता है हमारे साथ। अब बात करेंगे इस फिन nifty ने भी सेम सिनेरियो है, फिन nifty ने भी यहीं क्लोजिंग की थी प्रीवियस भी, और मार्केट GAP DOWN ओपन होता है। और अगर ये रियल ब्रेकआउट होगा, ये रियल डाटा आया है, रियल जो पैसा आया है, अगर किसी ने सेलिंग वगैरह नहीं की तो आपको साइडवेज हल्का सा ओके मार्केट अप जा सकता है। Mid cap Nifty all time high पे है।
ऑल टाइम हाई पे है। मिड कैप nifty डाटा सब बुलिश है, डाटा को बेरिश नहीं बोलेंगे, बुलिश है भैया, ऑल टाइम हाई पे है, बेरिश थोड़ी ना कहेंगे अपन, है ना। बट ये कह सकते हैं और डबल टॉप पे है भैया, एक top double top triple top भी कह सकते हैं कोई कोई, है ना। इस चीज को हल्का सा रिजेक्शन देखने को मिल सकता है। फिर अगर हाई तोड़ेगा चल के तो रॉकेट बना देगा, इस चीज को हमें भी ध्यान रखना है। सेंसेक्स में चलते हैं, कल है इसकी एक्सपायरी। सेंसेक्स ने ऑल टाइम हाई को तोड़ के एक बेरिश कैंडल बनाया है, बेरिश हरामी बोल दो इसे, ठीक है ना, ट्वीजर कैंडल भी होती है इसे, बेबी कैंडल भी कह सकते हो। लेकिन पावरफुल जो रेजिस्टेंस भैया है वो है अपन ऑल टाइम हाई पे एक लेवल मार्क करेंगे कि अगर ये ऑल टाइम हाई टूट गया तो समझो भैया कि ये फूट गया। जब तक नहीं टूटेगा हमें रिवर्सल में मज़ा आ जाएगा। ये दो लेवल्स अपसाइड के लिए अपने को दिखाई दे रहे हैं। इन चीज़ों को ध्यान में मद्देनजर रखते हुए हम ट्रेड का प्लान करेंगे। डाउन साइड के लिए गाइस अभी बड़ी कैंडल तो दिख रही है गामा ब्लास्ट की वजह से। डाउन साइड के लिए जो हमने लेवल्स बनाए हैं वही लेवल्स रहने वाले हैं। मतलब कि कल इसका जीरो टू हीरो के अंदर अगेन जिस रफ्तार से मार्केट गया हुआ है, जिस रफ्तार से मार्केट गया हुआ है भैया 1440 पॉइंट, और वापस आते हुए भी टाइम नहीं लगाएगा, वापस आते हुए भी टाइम नहीं लगाएगा। बस बड़ा GAP DOWN मत करवा देना, अगर बड़ा GAP DOWN करवा दिया तो मार्केट में मामला गंभीर हो जाएगा। ओके गाइस, तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना। Okay guys, thank you.